हालो हांची बोलो कि कितना पैसा बागी है आप क्यों उसका फोटो ऐसे शेयर कर रहे हो आपको शर्म नहीं आती है नहीं 11000 का फ्रॉड किया तो उसके लिए पुलिस है उसके लिए कोट है आप ऐसे किसी का न्यूड फोटो एडिट करके कॉंटेक्ट लिस में भेज रहे हो मैं पैमेंट अभी आपको करूँगा ना लेकिन आप ऐसा गंदा काम क्यों कर रहे हो वो अगर आदमी सुसाइट कर लेगा तो फिर उसका कौन जिम्यदार होगा ने तो नमबर आपका ब्लॉग कर दिया तो क्या हो गया नमबर आपका ब्लॉग कर दिया उसको मैं नहीं था आप से बात करने का ब्लॉग कर दिया तो उसका आप फोटो न्यूड एडिट करके मेज हो गया आप कोट जा सकते हो ना पॉलिस टेशन जा सकते हो अगर उसने फ्रॉड किया है तो भारत से आप भारत में पॉलिस काम नहीं करती है क्या भारत में कोट काम नहीं करता है क्या लोग कोड़ों रुपे का लोन देते हैं आपका तो 11,000 रुपे है कोड़ों रुपे का लोन बैं आप इंडिया से हो या नेपाल से हो इंडिया से तो आप लेकिन आप नेपाली लग रहे हो नेपाली हो ना आप नेपाली हो लेकिन इंडिया में भी हो तो नेपाली से आप नेपाल से इंडिया में कैसे आगे आप नेपाल से इंडिया में कैसे आ गए हैं कि मैं आपसे पूछ रहा हूं आपको हिंदी भी समझ में नहीं आता तो आप नेपाली में बात कर सकते हो आपको नेपाली आता है मतलब है न बेखके क्या आतंगवादी भी हो सकते हो आप अने मिले हो ना अउसने पर नहीं लिया है मैं आपको बता दूं उसने कोई नहीं लिया है उसके साथ प्रॉड हुआ है उसके साथ प्रॉड हुआ है उसके साथ क्या हुआ है कि लोन देने के नाम पे उसके मुवाइल फोन पे एप को इंस्टॉल करवाया गया फिर उसका डाटा है किया गया फिर उसके डाटा को है करके ब्लैक मैंनी को वाइट मैंनी में कनवर्ट करने के लिए उसके एकाउंट में आटो कैजिट किया गया और फिर हफते भर में उसको डबल पैसा देना के लिए बोल रहे हैं वो एक रुपया भी नहीं देगा आपका क्योंकि आप आतमवादी के साथ मिले हुए हो आप लोग फरजी हो आप लोग ऐसे फोटो भेज के पैसा नहीं कि आपको एक रुपया भी ने देखा भो भारात में dabei आपकी और अप लोग मुझे पता चल गया और मुझे पता चल गया आप आप नेपाली हो रही साथ मिले हुए हूं वह बहुत में लोगों को ड़रा धंका के उनकी तसुएरे न्जट फोटो भेज के उनसे पैसा वसूलते हो आप यही धंदा करते हो ना कोई लोन नहीं लिया उसने अगर लोन लिया है आप कोट में जाए आप पोली सेशन में जाए फोन पे ऐसे करके पैसा आपको एक रुपया भी नहीं मिलेगा सुना किस तरीके से हमने यहां पे निकापाली recovery agent को खरारा जवाब दिया इन्होंने हमारे पर स्कॉल कर दिया किसी ने हमारा नमबर सेव किया होगा तो आप खुद देख सकते हैं कि किस तरही कैसे आप इनको जवाब दे सकते हैं ये खुद सामने से phone card देंगे और खुद परिशान घबरा के आपका phone card देते हैं यानि खुद ही आप से दूर भाग जाएंगे कि इनको जब समर्ज में आचा है कि सामने वाला डरने वाला नहीं है पैसे नहीं देने वाला है तो ये आपको परिशान भी नहीं करेंगे अगर आप भी किसी भी recovery agent से loan app से परिशान है या आप से पैसे की demand कर रहे है आप हमें contact करें complete help आपको हमारे lawyer के दौरा provide किया जाएगा जिसे कहीं से भी आपको 9 का payment का attention 9 के black mailing call का 9 को illegal issue का और 9 कहीं से contact में बदनामी का आपको अपने बचाओं में क्या क्या preventive step लेना है कहा complain करना है सारा कुछ आपको बताया जाएगा